ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार दिक स्वागत हैं तुला राशी वालो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक जुलाई से 31 जुलाई यानि की आपकी राशी के जुलाई 2022 के महीने के महा राशी फल के बारे में की जुलाई 2022 के महीना आपकी राशी वालो के लिए कैसा रहने वाला है किनकिन चीजों से इनको फाइदा होगा किनकिन चीज लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की वहत्पपण जानकरी हम आपको देंगे और साथे साथ इस वीडियो के अंत में हम आपको कुछ छुपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने इन दिनों को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों वीडियो को आगे शुरू करें सबसे पहले भगवान शनी देव के शक्षे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी कर दें कमेंट स्पोक्ष में जैश शनी देव अवश्य लिग दें जिससे भगवान शनी देव का शिद्वाद आप कुछ इदे प्राप्त हो सकी और शाथ शाथ अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को फ्रेस करें जिससे समय समय पर इसे प्रकार की महत पपुन गैन वर्दक वीडियो आप लोगों तक पहुंची सके चड़ी दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपके लिए एक जुलाई से 31 जुलाई यानि की जुलाई 2022 के वहीने का यह महत पपुन समय दोस्तों यह समय आर्थिक पक्ष पहले से अधिक शक्षम और मजबूत इस्तिती में रहेगा कुछ समय से चल रही चिंताओं से अब आपको राहत मिलेगी परिवार के लोगों की हर छोटी मोटी जरूरते कूरी करने में आपको आनन्द आएगा अचानक ही किसी पुराने मित्र या परिचित से मुलकात खुसी आपको प्रदान करेगी दोस्तो साति सात यह समय भग्य उन्नती के सुब अफसर बन रहे हैं जो काम पिछले काफी समय से रुका हुआ या फिर अटका हुआ था उसके अब पूरा होने का समय आ गया है कुछ विरोधी हावी होंगे परन्तु आपका आहित नहीं कर पाएंगे दोस्तो यह समय विध्यार्तियों की पिर्तियोगी परिक्षाओं का परिणाम उनके पक्ष में आएगा आवश्चकता है तो सिर्फ पहले से जादा मेहनत करने की किसी रिष्टेदार या मित्र द्वारा कोई महत्पपूर्ण सूचना भी आपको मिल सकती है जो आपके लिए लाबदायक साबित होगी दोस्तों साथ साथ यह समय बच्चों की पढ़ाई में करियर से सम्मंदित समस्याओं का समाधान मिलने से सुकून और राहत मिलेगी बड़े बुजर्गों के आशिरवाद वे किरपा से घर में खुसनुमा वातावरन रहेगा आप अपनी किसी कमजोरी पर विजय पाने के लिए भी परत्न सील रहेंगे दोस्तों साथ साथ पिछले काफी समय से जो काम आपके रुके हुए या फिर अठके हुए थे वे अब आपके अल्प पिर्यास से ही पूरे होनी की संभवना है किसी रिष्टिदार से संबंदित कोई समचा सुनने को आपको मिल सकता है भाईयों से बटवारे संबंदित विवाद का निप्टारा आपसे सहमती वे किसी की माद्यमता से आसानी से हल हो जाएगा राजनितिक तता महत्पपून लोगों से लाबदायक आपके संपर्क बनेंगे आप अपनी बुद्धिमता वे होस्यारी से अधिकतर काम निप्टाने में यह समय सक्षम रहेंगे दोस्तो साति सात यह समय कुछ लोग आपकी आलोचना वे निंदा कर सकते हैं ऐसी नकारात्मक प्रवर्ति के लोगों से दूरी आपको बना कर रखने की आवश सकता है खर्चों की अधित्ता रहेगी जिससे आपका बजट भी बिगड़ सकता है भायों के साथ संबंध योगदान रहेगा दोस्तो यह समय आप अपने क्रोध वे आवेश को काबू में रखना आपके लिए आवश्क हैं कई बार जल्दबाजी वे अति उत्सा में बनाया हुआ खेली भी बिगड़ सकता है जिसकी वज़े से परिवारिक शुक्षांती भी प्रभावित हो सकती ह वे अडियल रविया आपको चिंता में डाल सकता है दोस्तो साथ साथ यह समय आप अपनी भावनाओं पर कंट्रोल रखें क्योंकि कोई आपको भावनात्मक रूप से बेवकूप भी बना सकता है व्यर्थ के कारों में धन खर्च होने के भी योग बन रहे हैं इसलिए अप को किसी की सला आवश्य लेनी चाहिए यह आपके लिए अच्छा रहेगा साथ साथ दोस्तो यह समय विद्यार्तियों को अपनी पढ़ाई पर अधिक ध्यान देने की आवश्यक्ता है साथ ही फिजूल खर्चों में भी आप कटोती करें करोद वे उत्तेजना पर आपको जर अवक्ता और उदार्ता जैसी कमजोरी पर विजय प्राप्त करना आपके लिए अति आवश्यक है क्योंकि इसकी वज़े से कुछ लोग आपका फायदा भी उठा लेते हैं सोसल मीडिया और व्यर्थ के मित्रों से आप दूरी बना कर रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो साती सात बात अगर आपके लव लाइफ की करें तो यह समय परिवारिक वातावरण सुखद रहेगा प्रेम प्रसंग में पढ़कर अपने केरियर के साथ कोई समझोता आप ना करें दोस्तो साती सात यह समय पती पतनी के आपसी तालमेल और समाजस में कुछ कमी रह सकती है इसलिए कुछ समय परिवार के साथ बैठकर समय व्यतित करना माहुल को बहुती शामान ने बना देगा दोस्तो साती सात पती पतनी के मध्यें यदि कोई विवाद चल रहा है तो उसका अब हल निकलेगा तथा घर का वातावरन खुसनुमा हो जाएगा प्रेम प्रसंग में पढ़कर अपने केरियर व्य अध्यन के साथ समझोता आप ना करें परिवार में आपसी प्रेम बना रहेगा किसी बच्चे की किलकारी संबंदित सुब सूचना मिलने से परिवार में यह समय खुसनुमा वातावरन रहेगा और परिवार प्रसन्नता पूर्ण रहेगा दोस्तो बात अगर आपके वेवसाय और केरियर की करें तो यह समय वेपार वे कामकाज में कुछ थोसवे महतपपूर्ण आप निरने लेंगे जो कि आपके लिए बहुत अधिक फायदेबंद सावित होंगे आर्थिक इस्तितियां पहले से अधिक मजबूत होंगे नौकरी मे किसी प्रकार की गलती होने से अधिकारियों के शमक्ष जबाब देही आपको करनी पड़ सकती है दोस्तो साथ साथ कारोबार में कड़ी मेहनत और परिश्रम की आपको आवशकता है कार्य विस्तार संबंदी योजनाएं कार्य रूप में पढ़नित होंगी एक बार उस वेक से सभी परिशानियों का हल बहुती सांति पूर्ण धंग से निकाल लेंगे साथ साथ कार्य छित्र में विस्तार के लिए कुछ योजनाओं पर विचार होगा यह समय मार्कटिंग संबंदी कारों पर अधिक आपको ध्यान देने की आवशकता है किसी बड़े अधिकार या राजनितिग से आपकी मुलाकात बहुत फायदेबंद साबित होगी नोकरी पेशा लोगों की दिन चरिया बहुत अधिक व्यस्त रहेगी दोस्तों साथी साथ यह समय व्यपार में विस्तार संबंदी जो योजना पिछले काफी समय से चल रही थी उसके क्रिया निवंत करने का समय आगया है सेल टेक्स जी अश्टी आदी से जुड़े काम आप जल्द ही पूरा कर लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा प्रैवेट नोकरी में लक्षे को प्राप्त करने का आपके ऊपर समय दबाब भी रहेगा दोस्तों साथ साथ यह समय कामकाज को पू सरकारी नोकरी में किसी प्रकार की उल्जने उत्पन हो सकती है इसलिए व्यर्थ किसी के काम में हस्त छेप आप ना करें दोस्तों साथ साथ व्यपार में कोई भी नया निवेश करने से पहले उसकी अच्छी तरह से जांच परताल आप अवश्य करें किसी की चिकनी सारियों का सयोग आपको तनाव मुक्त रखेगा दोस्तों नोकरी पेशा लोगों के लिए यह समय मिला जुला रहने वाला हैं दोस्तों बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय शाररिक कमजोरी तथा हड्डियों में दर्द जैसी समस्याएं रह सकती हैं वर्तमान महा आउल से अपना आपको बचाव रखने की आवश्चकता हैं स्वास्था आपका ठीक रहेगा परन्तु खान पान तता दिन्चरिया को विवस्तित रखना आपके लिए अति आवश्चक हैं साति सात वायू विकार वे पेट से संबंदित दिक्कतें रह सकती हैं जादा और तेलिये भोजन खाने से आप परेज करें किसी भी प्रकार की बुरी आदत वे बुरी संगती से आप दूर रहें इसी वज़े से आपका इम्यून सिस्टम भी कमजूर हो सकता हैं दोस्तों अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप नियमित योग और प इन दिनों शनिवार के दिन घर पर रोटी बनाकर उस पर सरसो का तेल लगाएं इसके बाद आप उस रोटी को किसी काले रंग के कुत्ते को भगवान शनिदेव क्वेसमन करते हुए खिलादे ऐसा करने से भगवान शनिदेव प्रस्षन होते हैं और आपकी समस्त मनों कामन पूर्ण हो जाती हैं और साथ इसाथ आप शनिवार के दिन नहने के बाद कटोरी में सरसो का तेल लें उसमें आप अपना चेरा देखें ऐसा करने से जीवन की सभी परिसानिया दूर हो जाती हैं और इसके बाद आप इस तेल को किसी जवर्दमंद व्यक्ति को दान करें ऐ तो सुमसानिस्थान पर हो और फिर किसी शनि मंदिर में जाकर आप पीपल के पेड़ के पास दीपक जला सकते हैं या फिर भगवान शनिदेव के समीब भी आप दीपक जला सकते हैं वो विशर्जो के तेल का ऐसा करने से आपके जीवन में जो भी शनी से संबन्दित परिशानिया आ रहे हैं वे परिशानिया दूर होंगी और भगवान सनीदेव के किरपा आप पर सदीब बने रहेगी और सात्य साथ आप प्या करें आप सनिवार के दिन भगवान बजरंग बली को सिंदूर और चमीली का तेल भी चड़ाएं जादोस्त ऐसा करने से आपको भ परिशानिया हैं वे परिशानिया खत्म हो जाएंगी या दूस्तों इस वीडियो में हमने आपको आपकी राशी का जुलाई 2022 का महारासी मलब बताया अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी हो वीडियो को लाइक करें जादा शेयर करें चैनल पर सब्सक्राइब करें ज प्रेशनि दिव